Hey guys, this is Sartag and you are watching Mordex 6 So guys, आज की इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं PC Build Under Rs. 1,00,00 जानते कौन से best of the best component आप एक 1,00,00 के PC के अंदर use कर सकते हो और ये जो PC Build होने वाला है, इसके अंदर मैंने peripherals को भी include करा है यानि मैं आपको monitor और keyboard mouse भी included है 1,00,00 के अंदर और अगर actual PC की बात करूँ कि वो कितने का होगा, तो वो होगा 78,000 रुपीज का तो अगर आपको मतलब 78,000 रुपीज यानि 80,000 रुपीज तक का PC सिर्फ PC Build करना है तो भी इस वीडियो को देखते रहो, तो चलिए दोस्तों फटाफट से इस वीडियो का अब हम शुरू करते हैं और हमारे चैनल के उपर ऐसे ही PC related content के बारे में ही बात करी जाती है इसको एक अच्छे motherboard के साथ pair करोगे तो आप इसको overclock भी कर सकते हो और इसके अंदर motherboard भी मैं यूज करूँगा वो काफी अच्छा है आप उसके तुरू इसको overclock easily कर सकते हो ठीक है motherboard इसके अंदर काफी अच्छा मैंने यूज करा है और बात करो इसकी price के बारे में तो यह हमें यह हमें बहुत जादा easily 16,500 रुपीज से लेके 17,000 रुपीज तक का मिल जाएगा offline अगर लोगे ना तो 16,500 का easily मिल जाएगा बात करोगर मैं RAM के बारे में तो आपको पता ही होगा या RAM कितनी जादा सस्ती हो चुगी आज के टाइम में RAM काफी जादा seriously बहुत जादा सस्ती मिल रही है और especially बदा तो Corsair Vengeance LPX RAM तो seriously बहुत जादा सस्ती मिल रही है 16 GB RAM की जो kit है वो आपको easily 6,000 रुपी से लेके 6,500 रुपी की easily मिल जाएगी जिसके अंदर आप लोगो 8 GB RAM की total 2 sticks easily मिल जाएगी तो आपकी जो RAM होगी वो total हो जाएगी 16 GB की और dual channel के अंदर चलेगी तो आपको पता है आपके सारे काम seamlessly होने वाले है और थोड़ा बहुत अगर आप इन RAM को overclock करना चाहो यह वैसे 3000 MHz की frequency के साथ आती है तो अगर आप इनको overclock करना चाहो तो आप easily इनको 3400 MHz या 3600 MHz तक easily overclock कर सकते हो कोई भी problem वाली बात नहीं आएगी क्योंकि इसके उपर जो heat sink हमें मिलती है वो ठीक ठाक अच्छी कासे हमें देखने को मिल जाती है अब बात करते हैं हमारे motherboard के बारे में तो इसके अंदर यूज किया गया है MSI की तरफ से B450 Tomahawk Max पहले एक B450 Tomahawk आता था अब एक Max वाला वीरेंट आने लगा है तो उनों के अंदर कोई डिफ्रेंस ही निया बस डिफ्रेंस है BIOS का जो हमारा Max वाला वीरेंट है वो out of the box 3rd generation के जो CPUs है AMD के उनको ये support करता है तो काफी जाद अच्छी बात है जो headache होता है ना हमारे अंदर की यार BIOS को update करना पड़ेगा अगर हमने second gen को support करने वाला motherboard ले लिया तो तो इसके साथ कोई दिक्कत नहीं सीधा लगाओ plug-and play वाला मामला CPU घुचा और अपना चलाओ ठीक है कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी और इस motherboard के बारें बात करूँ तो जो इसकी VRM section है वो हमें काफी जादर अच्छी देखने को मिलती है seriously अगर आप अच्छे खासे level पर overclock करना चाते है अपने 3600 को तो आप overclock कर सकते हो हाँ एक liquid cooler भी ले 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 ना मतलब अगर आपको बहुत जादा अच्छे खासे level पर overclock करना है तो बाकि आपको बताओ 3600 stock speeds के उपर heap नहीं जादा more than enough performance आप लोगो दे देगा न कि आपको overclock करने की जरुवत बिलकुल भी नहीं पड़ेगी और इस motherboard की price की बारे हम बात करो तो यह हमें 10,500 रुपे तक का easily offline market में मिल जाएगा वैसे एक बात और बताओ जितने भी parts में आप लोगो इस PC build के अंदर बता रहो हो ना सभी की links मिल जाएगी आप लोगो description के अंदर आप Amazon से भी PC build को कर सकते हैं आपको सिर्फ एक या फिर 2000 रुपे का maximum difference देखने को मिल सकता है online और offline में वो आपके उपर depend करता आपको कहा से PC build करना है अब बढ़ते हैं हमारे अगले point की तरफ यानि मतलब अगला component point क्या होता है तो अगली चीज़ है हमारे हमारे graphics card जी है इसके अंदर graphics card जो हमने use करा है वो अच्छा खासे level का करा है जो कि है हमारा galaxy की तरफ से 2060 super इस graphic card के बारे हम बात करो तो इसके अंदर जो हमें max boost clock देखने को मिलती है वो है 1650 MHz की 8GB GDDR6 टाइप की इसकी memory और 256 bit का इसका memory interface है इसके अंदर हमे 2176 CUDA cores देखने को मिल जाते है overall इस graphic card के बारे हम बता हूँ तो 2K की gaming ये easily करवा देगा 1080p high refresh rate की gaming भी easily करवा देगा तो जो इसके अंदर monitor मैंने use करा है वो भी एक 2K 144Hz वाला monitor है जिसकी वज़े से आपको जो भी मतला आप अपने games enjoy करोगे वो आप 2K की पर भी enjoy कर सकते हो साथ ही साथ आप high refresh rate gaming भी इसके साथ कर पाओगे अब बढ़ते हैं हमारी storage की तरफ तो इसके अंदर मैंने use कर ये 240GB की SSD जो की आती western digital की तरफ से green इस SSD की बारे हम बात करूँ तो ये आपको 240GB की देखने को मिल जाती है और आप इसके अंदर अपनी windows को install कर सकते हो साथ साथ कुछ थोड़े बहुत games या फिर कोई थोड़ा बहुत आप कोई software इंस्टॉल करना चाहते हो आप उसको install कर सकते हो बाकी अलग से आपको mass storage के लिए इसके अंदर 1TB की मैंने hard drive यूस करी है उसका आप use करोगे तो आपको अपनी movies हो गई, games हो गई या photos कुछ भी आपको अपना जो store करना होगा PC के अंदर तो आप उसको easily store कर पाऊगे इन सभी components को power देने के लिए 550 watt will be more than enough so I have used Antec की VP 550 Plus ये जो power supply है ये 80 plus wide certification के साथ आती है और overall आप लोगो बता तो ये Corsair की VS 550 से काफी जादा मतलब अच्छे है जो इसके अंदर हम लोगो capacitors की quality वगरे देखनी हो मिलती है वो उससे काफी हद तक better है ये power supply हम लोगो 3200 रुपीज की देखनी को मिल जाती है और अब आपके बैस 3000 रुपे से लिए 5000 रुपे बचे है for the cabinet तो आप अपनी पसंद की कोई भी cabinet buy कर सकते हो अब बढ़ते हैं हमारी peripherals की तरफ तो since मैंने इसके अंदर 2060 Super यूज किया है जो की capable है वाई 2K 144 रुच की gaming कराने के तो आप इसके अंदर यूज करना LG की तरफ से Ultra Gear Monitor जो की 23,000 रुपीज का देखने को मिलता है बात कुर इस monitor के बारे में तो यह है VA panel का एक monitor और इसके अंदर हम लोग को 1ms का response time देखने को मिल जाता है 2K का resolution है यानि 1440p का resolution मिल जाता है 144Hz का इसका refresh rate है तो आप 1080p 144Hz खेलना चाहते हो तो आप वो भी खेल सकते हो 2K के उपर आपको जितने भी frame rate मिलेंगे आप उसके उपर भी gaming easily कर पाओगे तो overall यह काफी जाद अच्छा monitor जब इतना पैसे हम खर्च करते हैं na GPU के उपर तो हमें बिल्कुल भी cheap out नहीं करना चाहिए अपने monitor के उपर तो पूरा मजा आने वाला जब आप इसके उपर gaming air करने वाले हो अब बढ़ते हैं हमारी keyboard और mouse की तरफ तो mouse इसके अंदर मैंने use कर आ है Logitech की तरफ से G402 Hyperion Ultra Fast FPS Gaming Mouse काफी बढ़ा नाम है 2000 रुपे का है यह mouse हम लोगों देखने को मिल जाता है सेल के अंदर 1800 रुपे का भी मिल जाता है currently मिल रहा है वाई सेल चल रहे है ठीक है Amazon के उपर और इस mouse का जो रिव्यू है वह मैंने अपने चैनल के उपर डाल रखा है हो सका तो उपर आई बटन में लिंक उसकी दे दूँगा वहां से जाके आप इसके जो भी इसका रिव्यू है आप उसको जाके देख सकते हो कीबोर्ड के बारे में बात करो तो कीबोर्ड इसके अंदर यूस किया गया है Cosmic White की तरफ से CBGK03 काफी जाद है कमाल का कीबोर्ड है लगवग 5,000 रुपए से लेके 3,000 रुपए तक का देखने को मिल सकते है Online मतलब इसकी प्राइस वे उपर नीचे होती रहती है Sale पे सस्ता मिल जाता है Normal Days पे थोड़ा महेंगा मिलता है लगवग 3,000 रुपए के आसपास में ऐसे ही PC Builds और देखने हैं तो सब्सक्राइब भी कर लेना हमारे चैनल को क्योंकि हम ऐसी कवाल की वीडियोस बनाते रहते हैं तो मैं मिलूँगा आपसे को औरने वीडियो में तब तक क्लिया Thanks for watching